फ्रेंड्स, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त टिप लेकर आई हूँ जो कि आपने ब्लैक हेड्स को रिमूव करने के लिए इस्तेमाल करनी है। ब्लैक हेड्स सर्दियों का मौसम चूँकि शुरू हो चुका है तो स्किन जिनकी ऑयली होती है तो उनके ब्लैक हेड्स बनना शुरू हो जाते हैं नाक के ऊपर, गालों के ऊपर या ठोड़ी के ऊपर। तो आप अपने ब्लैक हेड्स को घर में ही नीट एंड क्लीन रख सकते हैं, यानी कि मसाम अगर आपके या पोर्स खुले हुए हैं, वो अगर बहुत ही ज़्यादा मैले हो चुके हैं या उनमें मैल भर चुका है तो आप उनको साफ़ करने के लिए ये छोटी सी एक टिप है जो आप घर में तैयार करके इस्तेमाल कर सकते हैं और ब्लैक हेड्स का सफाया हमेशा के लिए कर सकते हैं। वक्तन फ़वक्तन अगर आप इस टिप का इस्तेमाल करते रहें तो ब्लैक हेड्स जो हैं, जो बन जाते हैं या मसाम आपके जो खुले होते हैं उनमें मैल अगर जम जाती है तो वो कुछ ही अरसे में ख़त्म हो जाएगी। रेमेडी को या इस टिप को तैयार करने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ आपने दो चीज़ें लेनी है। एक आपने बेकिंग सोडा लेना है और दूसरी आपने कोलगेट हर्बल पेस्ट ले लेनी है। इन दोनों अज्जा का मिक्सर तैयार कर लेना है और फिर आपने इस मिक्सर को जो है अपने नाक पर या जहाँ जहाँ आपकी स्किन पर ब्लैक हेड्स बन गए हैं या मसाम खुले हुए हैं, बहुत मैले हो चुके हैं, वहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं और ड्राई होने तक आप वेट करेंगे और उसके बाद आप नीम गर्म पानी के साथ वॉश कर लेंगे। और उसके बाद आपने करना ये है कि एक छोटा सा टॉवल लेना है, ये छोटा सा कपड़ा ले लें, उसको आपने गर्म कपड़े में भिगोना है और फिर आपने इसको निचोड़ के अपने नाक पर हल्का हल्का मसाज करना है या भाप की सूरत में अभी आप कर सकते हैं या आप गर्म कपड़े का मसाज भी कर सकते हैं। उसके बाद आपके ये पोर्स जो हैं बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएंगे और आपकी स्किन जो है बिल्कुल शाइनी हो जाएगी। चलिए देखते हैं हमने कैसे इसको तैयार करना है और कैसे इसको इस्तेमाल करना है।
इस रेमेडी को तैयार करने के लिए मैंने एक प्याली ली है। एक प्याली में तकरीबन आधा चाय का चम्मच बेकिंग सोडा लिया है और अब हम इसमें तकरीबन आधा चाय का चम्मच कोलगेट हर्बल पेस्ट ऐड कर लेंगे या हस्ब ज़रूरत हर्बल पेस्ट ऐड कर लेंगे। तो आपने कोलगेट पेस्ट ही यूज़ करनी है और हर्बल वाली यानी कि ग्रीन वाली ही यूज़ करनी है। इन दोनों अज्जा का हम मिक्सर तैयार कर लेंगे, एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे स्मूथ सा, और उसके बाद हम इसको स्किन पर अप्लाई कर लेंगे। ये मैंने इतनी सी मिकदार ली है। अगर इस पेस्ट की इस मिकदार में मिक्सचर हमारा तैयार नहीं होता, स्मूथ सा पेस्ट हमारा तैयार नहीं होता, तो हम और पेस्ट भी ऐड कर लेंगे। ये देख सकते हैं मैंने और पेस्ट इसमें ऐड करके एक अच्छा सा मिक्सचर तैयार कर लिया है। अब हम इसको स्किन पर अप्लाई करेंगे।
ये थी टिप जो हमने अभी तैयार की है सिर्फ दो अज्जा के साथ। अब आपने कैसे इसको अप्लाई करना है और कैसे आपने इसको ड्राई होने देना है और कैसे आपने इसको वॉश करना है। ऐसे ही ब्लैक हेड्स वाली जगह पे आपने लगा लेना है, यानी कि ब्लैक हेड्स वाली जगह को बिल्कुल कवर कर लेना है इस टिप के साथ।
और ड्राई होने तक का आपने वेट करना है। जहाँ भी आपके वाइट हेड्स हैं या ब्लैक हेड्स हैं, वहाँ आपने इसको लगाना है और ड्राई होने तक वेट करने, कर लेंगे और उसके बाद आप नीम गर्म पानी के साथ वाश कर लेंगे। हफ्ते में दो से तीन दिन अगर आप ये अमल रिपीट कर लें तो आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगी। पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको क्लिनजिंग, फेशियल या ब्लीच करने की ज़रूरत पड़ेगी। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको अच्छी लगेगी और आप इसको ज़रूर अप्लाई करेंगे। ये ठंडा ठंडा मास्क भी फील हो रहा है, जैसे हम ठंडा मास्क लगाते हैं स्किन पर पार्लर में अक्सर फेशियल के वक्त या क्लिनजिंग के वक्त हम एक मास्क यूज़ करते हैं जो स्किन को ठंडा भी करता है और ब्लैक हेड्स जो होते हैं, वाइट हेड्स जो होते हैं, उनको भी ये नीट करता है। तो ये बिल्कुल ठंडक सी फील हो रही है। बेकिंग सोडा आपकी स्किन के लिए ख़राब नहीं है। अक्सर लड़कियां परेशान हो रही होती हैं कि बेकिंग सोडा हम स्किन पर कैसे अप्लाई करें। तो जब आप इसको मास्क की सूरत में लगाएंगे तो आपकी स्किन को ये हाइड्रेट रखेगा और वाइट हेड्स black heads को भी हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। तकरीबन ये ड्राई हो चुका है और अब आप इसको नीम गर्म पानी के साथ वॉश कर लेंगे। इसको इस्तेमाल करने का दूसरा तरीका ये है कि अगर नाक पर आपने इसको अप्लाई कर लेना है और टूथब्रश की मदद से आपने हल्का हल्का इसको ऐसे रब करना है, यानी कि मसाज भी कर लेना है, या उंगली की मदद से भी आप कर सकते हैं, या आप इसको लगाकर ड्राई भी होने दे सकते हैं। ये दो से तीन तरीके हैं जो भी आप अप्लाई करना चाहें आप कर सकते हैं। अब मैं इसको वॉश कर लूँगी। थोड़ा सा पानी लगा के मैं दोबारा इसका मसाज कर रही थी, तो अब दोबारा मैं इसको ड्राई होने दूँगी। आप चाहें तो टूथब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप चाहें तो उंगली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसको वॉश कर लूँगी और फिर आपको दिखाती हूँ कि कैसा रिज़ल्ट आया है। बना सकते हैं, ग्लोइंग बना सकते हैं छोटी सी रेमेडी से, छोटी सी टिप से। अगर आपके मसाम बहुत ज़्यादा खुले हो गए हैं, उनमें मैल जमी हुई है, तो आप अपनी मैल को साफ़ कर सकते हैं घर बैठे ही। आपको फेशियल कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको पार्लर जाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही आपको क्लिनजिंग करवाने की ज़रूरत पड़ेगी। घर बैठे ही दो अज्जा से आप ये रेमेडी तैयार कर सकते हैं और फिर ख़ुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरों को भी, अगर आपके घर में मौजूद और अफराद हैं या जो भी ख़वातीन हैं उनके चेहरे पर मसाम हैं तो उनको भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पूरे फेस पर मसाम हैं जो मैल से भरे हुए हैं या वाइट हेड्स black heads उनके अंदर बने हुए हैं, तो आप पूरे फेस पर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। कोई इसके लिए साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। कोलगेट पेस्ट आपकी ऑयली स्किन के लिए, आप, आपकी एक्ने वाली स्किन के लिए बहुत ही बेहतरीन है। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको अच्छी लगेगी। जो भी आजकल विंटर सीज़न शुरू हो चुका है या हो रहा है, तो हमारी स्किन भी ख़राब हो रही है, बाल भी ख़राब हो रहे हैं, तो आप अपने बालों की केयर भी कर सकते हैं, स्किन की केयर भी कर सकते हैं। मेरी इन बताई हुई टिप्स के साथ बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है और मेरी आजमूदा भी होती हैं, इसलिए मैं आपसे ये शेयर करती हूँ। तो मेरे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलें, मेरी वीडियो को शेयर करना, लाइक करना भी मत भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, अल्लाह हाफिज़।